हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान की। प्यारे बच्चों आज की क्लास थोड़ी सी लंबी होने वाली है क्योंकि आज की क्लासेस में हम लोग बहुत सारे टॉपिकों का अध्ययन करने वाले हैं। प्यारे बच्चों तो अंत तक बने रहिएगा और वीडियो और आज की जो क्लास है वो काफी अच्छी होने वाली है और आपको ज्यादा से ज्यादा टॉपिक आज की क्लास में देने वाले हैं प्यारे बच्चों। और आज की लेक्चर में आपको बहुत दो ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से रूबरू कराएंगे जो कि आपके एग्जाम के दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करके और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आज की जो हमारी टॉपिक है, तो चैप्टर का नाम है प्रकाश की तरंग प्रकृति, वेव नेचर ऑफ लाइट। यानी प्यारे बच्चों प्रकाश की तरंग प्रकृति के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। उससे पहले अगर हम जान लेते हैं प्यारे बच्चों कि प्रकाश की तरंग प्रकृति कहने का मतलब है कि प्रकाश एक तरंग के रूप में व्यवहार करता है, अर्थात प्रकाश एक तरंग के जैसा चलता है। अब उसके आधार पे हम लोग जो है हाइगेंस आए, न्यूटन आए, तमाम लोगों ने अपना अपना नियम दिया था, सबके नियमों का अध्ययन करेंगे। उससे पहले हम जान लेते हैं आखिर प्रकाश क्या होता है। प्यारे बच्चों प्रकाश की स्टार्ट करने से पहले ही हम लोगों ने प्रकाश के बारे में जाना था, परंतु आज हम यहाँ पर जो चीज उनकी प्रॉपर्टी होती है उनके कुछ उदाहरण देखेंगे। सबसे पहली बात होती है कि प्रकाश क्या होता है। प्यारे बच्चों प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा होती है। क्या होती है? एक प्रकार की ऊर्जा होती है जिसकी सहायता से, जिसके सहारे हम किसी वस्तु के मूल रूप को देख पाते हैं। प्यारे बच्चों जैसे मैंने कहा कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा होती है, आप इस बात को कैसे मान लिए कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा होती है या प्रकाश एक प्रकार का ऊर्जा का रूप होता है? प्यारे बच्चों तो आइए इसके जवाब को हम लोग ढूंढने चलते हैं कि कैसे प्रकाश को हम मान लेते हैं कि उष्मा, प्रकाश एक ऊर्जा का रूप होता है। प्यारे बच्चों तो इसको हम समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि जो सौर कुकर आता है प्यारे बच्चों, उसमें जब हम लोग दाल रखते हैं, उसमें खाना रखते हैं, उसमें भोजन रखते हैं, तो क्या होता है कि वो पक जाता है कुछ देर के बाद। तो भाई वो पक जाने का कारण है कि प्रकाश में उष्मा था। सौर कुकर से जो बनने वाले भोजन होते हैं वो पक जाते हैं। आखिर कैसे पक जाते हैं? क्योंकि प्रकाश में उष्मा पाई जाती है, अर्थात उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा होती है। इसीलिए कहा गया प्रकाश एक प्रकार की क्या होती है? ऊर्जा होती है, जिसके सहारे हम लोग किसी भी वस्तु को देख सकते हैं। अब कैसे देखते हैं कि जो प्रकाश होती है वो हमारे रेटिना को उद्दीप्त करती है, हमारे रेटिना को जागृत करती है, जिसके कारण वो वस्तु हमको दिखाई पड़ती है, जिस वस्तु पे प्रकाश पड़ता रहता है। प्यारे बच्चों तो आप उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे प्रकाश क्या होता है। प्यारे बच्चों अब हम आगे चर्चा करेंगे प्रकाश के गुण के बारे में।
तो आइए चर्चा करते हैं प्रकाश की सबसे पहली प्रॉपर्टी। तो प्यारे बच्चों, जो प्रकाश की सबसे पहली प्रॉपर्टी होती है, एक एक लाइन हम लोग लिखते चलेंगे और एक एक लाइन समझते चलेंगे। जो प्रकाश होता है वो एक सीधी रेखा में गमन करता है, एक सरल रेखा में गमन करता है। अब बात करते हैं कि भाई एक सरल रेखा में गमन करता है, सर जी यही आपने पहले वाले चैप्टर में भी बताया था, आप इस चैप्टर में भी बता रहे हैं। तो भाई देखिए, प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करता है, क्यों? इसका आपके पास क्या ऐसा कोई एग्जाम्पल है? क्या आप इससे पहले जानते हैं? कैसे आपने मान लिया प्यारे बच्चों की प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करता है? तो आइए इसका हम उदाहरण लेते हैं, इसका एग्जाम्पल समझते हैं कि आखिर प्रकाश के सरल रेखा एक सरल रेखा में गमन करने का क्या उदाहरण हो सकता है। तो हम लोग प्यारे बच्चों पॉइंट इधर की तरफ लिखेंगे और उनके उदाहरण को हम लोग उधर की तरफ समझेंगे। तो जैसे मैंने कहा कि अगर एग्जाम्पल इनका समझना है तो एग्जाम्पल क्या हो सकता है? सबसे पहला सूर्य ग्रहण का लगना, चंद्र ग्रहण का लगना, प्यारे बच्चों ये सब क्या है? प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करता है, इसके उदाहरण है। अगर प्यारे बच्चों आज प्रकाश सीधी रेखा में नहीं गमन करता होता तो सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की घटना कभी घटित नहीं होती। अब आप कह रहे होंगे सर जी चंद्र ग्रहण कैसे, क्या मैं नहीं समझ पा रहा हूं। ऐसे समझो भैया कि ये हो गए हमारे सूरज बाबू, ये क्या हो गए? सूरज बाबू, इनसे निकलने वाली प्रकाश किरणें हो गई, सूर्य से निकलने वाली क्या हो गई? प्रकाश किरणें हो गई। और ये हो गई हमारी पृथ्वी, क्या हो गई? ये हो गई पृथ्वी, क्या हो गई भैया? पृथ्वी। अब समझो जरा सा। और ये हो गए चंदा मामा, क्या हो गए? चंदा मामा। अब चंदा मामा के पास तो स्वयं का प्रकाश होता नहीं, सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं। जब तक ये जो पृथ्वी है वो जो पृथ्वी है आपकी क्या करती है कि ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों, ये जो चंद्रमा है वो क्या करता है कि पृथ्वी के चारों तरफ क्या करता है? गति करता रहता है। ऐसे समझिए कि ये आपकी क्या हो गई? पृथ्वी हो गई, ये आपकी क्या हो गई? पृथ्वी हो गई, और ये भाई साहब हो गए आपके चंद्रमा, ये आपके क्या हो गए? चंद्रमा हो गए। अब जब तक ये चंद्रमा इस पृथ्वी के चारों ओर क्या करता रहता है? परिक्रमण करता रहता है, और ये परिक्रमण करते करते ये चंद्रमा घूमते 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 जब पृथ्वी के इस किनारे पहुंच जाता है, पृथ्वी के जब इस किनारे पहुंच जाता है तो आपको पता है सूर्य की जो प्रकाश किरणें वो सीधी रेखा में चलने वाली हैं। तो अब सूर्य की सभी प्रकाश किरणें क्या होती? पृथ्वी पर पड़ती रहती हैं, परंतु चंद्रमा पे नहीं जाता, चंद्रमा पे नहीं जाता, इस कारण चंद्रमा पे प्रकाश नहीं पहुंच पाता, जिसे हम लोग कहते हैं चंद्र ग्रहण लगना प्यारे बच्चों। तो यही इससे यह सिद्ध होता है कि जो सूर्य की प्रकाश किरणें हैं वो हमेशा सीधी रेखा में चलती हैं, इसीलिए हम लोग कहते हैं प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करती है। और एक साधारण सा एग्जाम्पल समझ लेते हैं प्यारे बच्चों कि जब हम लोग किसी ऑब्जेक्ट को खड़े कर देते हैं जिसको प्रकाश पार नहीं कर पाता हो, अगर हम लोग उस पर क्या करते हैं, प्रकाश आपतित कराते हैं प्यारे बच्चों, तो उसके सीधे में जिस प्रकार का व्यक्ति खड़ा रहेगा या जिस प्रकार का ऑब्जेक्ट रहता है उसके पीछे उसके पीछे उसी आकार की परछाई बन जाना ही क्या प्रूफ करता है कि प्रकाश एक सीधी रेखा में गमन करता है। अगर आज प्रकाश टेढ़ी मेढ़ी रेखा में गमन करता तो व्यक्ति का जो परछाई होता है, किसी भी वस्तु की जो परछाई होती है वो प्राप्त नहीं होती प्यारे बच्चों। तो उम्मीद है कि आज के बाद आप समझ गए होंगे कि अगर कोई सर जी बताते हैं कि प्रकाश एक सीधी रेखा में गमन कर रहा है तो गमन करने का मतलब होता है कि भाई उसका कैसे उदाहरण समझे, तो उसका उदाहरण है चंद्र ग्रहण का लगना, सूर्य का ग्रहण लगना, या किसी वस्तु को किसी वस्तु के सामने प्रकाश पड़ने पर वस्तु के पीछे की तरफ परछाई बन जाना। ये प्रकाश के एक सीधी रेखा गमन करने का उदाहरण होता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं प्यारे बच्चों, नेक्स्ट पॉइंट की ये बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारी क्या है, जो प्रकाश होता है वो प्रकाश आपका निर्वात में भी गमन कर सकता है। प्रकाश किसमें गमन कर सकता है? निर्वात में भी गमन कर सकता है। अर्थात प्रकाश को चलने के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, प्रकाश निर्वात में गमन कर सकता है, गमन कर सकता है यानी चल सकता है। इस बात को ध्यान दीजिएगा, गमन कर सकता है। अब आप समझिए जरा सा, यानी कहने का मतलब है प्यारे बच्चों कि प्रकाश को एक जगह से दूसरे जगह तक जाने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। अब आप कैसे समझ पा रहे होंगे, तो प्यारे बच्चों इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं कि मैंने कहा कि जैसे ये कोई एक रूम है और इस रूम में एक यहाँ से टार्च लग रहा, टार्च से प्रकाश किरणें निकल रही हैं बाहर की तरफ और यहाँ तक लेके जाना इस प्लेस के स्थान पे, और इसी रूम से एक पाइप है, उस पाइप से पानी निकल रहा है प्यारे बच्चों, उस पाइप से पानी निकल रहा है। बताओ पानी को यहाँ से यहाँ तक ले जाने के लिए आपके पास किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होगी, तभी पानी यहाँ से यहाँ तक जाएगा। अब परंतु बताओ प्रकाश को क्या यहां से यहां तक जाने के लिए कोई आप ऐसा माध्यम की जरूरत नहीं पड़ेगा। माध्यम का मतलब प्यारे बच्चों जिसके सहारे पा, पानी जा रहा है। जैसे आप यहां से यहां तक पानी को लेके जाओगे तो आपके पास नाली या कोई पाइप होना चाहिए, तभी आप पानी वहां से वहां तक ले जा सकते हो। परंतु प्रकाश को यहां से यहां तक ले जाने में किसी नाली या किसी पाइप या किसी ऐसे माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। इसीलिए कहा गया प्रकाश जो है निर्वात में भी गमन कर सकता है। क्या आपको इतनी बात समझ में आई प्यारे बच्चों? अब हम बातें करेंगे अगली थर्ड पॉइंट की चर्चा करेंगे। अब थर्ड पॉइंट क्या होने वाला है दोस्तों? थर्ड पॉइंट ये है कि जो प्रकाश की जो चाल होती है ना, वो प्रकाश की चाल तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। प्रकाश की जो निर्वात में चाल होती है, प्रकाश की निर्वात में जो चाल होता है ना, वो कितना होता है भैया? निर्वात में जो चाल होता है वो तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होता है, मतलब वो एक सेकंड में तीन गुणे दस घाते आठ मीटर दूरी तय कर लेती है निर्वात में। अगली पॉइंट की बात करें।
अगली पॉइंट की क्या बात होने वाली प्यारे बच्चों, नेक्स्ट पॉइंट की बात होती है, जो प्रकाश होता है उसमें परावर्तन होता है। प्रकाश में क्या होता है प्यारे बच्चों, परावर्तन होता है। अब आप कहेंगे सर जी ये बताइए प्रकाश में परावर्तन होता है, तो इसका एग्जाम्पल मैंने भैया पहले ही चैप्टर जब पढ़ा रहे थे तभी ये सारी चीजें हम लोगों ने देख लिया है कि प्रकाश में परावर्तन होता है। अगर आपको नहीं याद आ रहा है तो आइए हम लोग थोड़ा सा रफली समझते हैं। परावर्तन का मतलब होता है दोस्तों कि जब कोई पालिशदार सतह ले लेते हो या कोई चिकना तल ले लेते हैं, कोई चिकना तल मतलब जो कि पॉलिश किया गया हो, और जब किसी पॉलिशदार वस्तु पे प्रकाश गिरता है, जब किसी पॉलिशदार वस्तु पे प्रकाश गिरता है तो वो प्रकाश किरण दूसरे माध्यम में न जाकर उसी माध्यम में वापस लौट जाता है, तो यह घटना प्रकाश का क्या कहलाता है, परावर्तन कहलाता है। यानी भाई साहब इनके कहने का मतलब है कि जब कोई भी आपकी जो टॉर्च होती है, टॉर्च से जो निकलने वाला प्रकाश नहीं होता, जब वो प्रकाश किसी ऐसे माध्यम पे पड़े जो माध्यम पॉलिश किया गया हो, जो माध्यम चिकना हो, और उस माध्यम से टकराने के बाद वो प्रकाश पुनः वापस उसी माध्यम में लौट जाएगा, तो इस घटना को हम कहते हैं परावर्तन। क्या कहते हैं, परावर्तन। परावर्तन का मतलब होता है किसी से टकरा कर लौटना, बस यही चीज होती है। अगली पॉइंट की चर्चा करें प्यारे बच्चों, तो जो अगली पॉइंट होता है वो हमारा होता है प्रकाश में अपवर्तन भी होता है। क्या होता है, प्रकाश में अपवर्तन होता है। अब आप कहेंगे सर अपवर्तन का मतलब हम नहीं समझ पा रहे हैं यार। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, प्रकाश में अपवर्तन तो होता है, परंतु अपवर्तन का मतलब है कि प्रकाश, जब भी कोई प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम, मतलब पानी से पानी से वायु में, कांच से जल में, जल से वायु में, मतलब जब तक समांग माध्यम से एक समांगी माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करेगा तो वो प्रकाश जो होगा ना, जिस मार्ग से जाता रहेगा वो अपना मार्ग से बदल देगा, अपने मार्ग से विचलित हो जाएगा। जैसे मैंने कहा कि अगर आप खूब तेजी से दौड़ रहे हैं, रनिंग कर रहे हैं, रनिंग करते समय रनिंग करते समय अगर आपके ट्रैक पर, आपके पाथ पर कोई ऐसा चीज आ जाता है जिससे आपको रुकावट उत्पन्न होने लगता है, तो आपके चाल में कमी हो जाती है, या तो आप लोग डायरेक्शन को क्या कर देते हैं, बदल देते हैं। तो ये घटना क्या कहलाएगी भैया, अपवर्तन कहलाती है। तो यही चीज कह रहा कि जब प्रकाश आपकी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, जैसे जल से कांच में गई, कांच से वायु में गई, तो उसके मार्ग में विचलन हो जाता है, उसके मार्ग में विचलित, मार्ग विचलित हो जाती है। तो इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, अपवर्तन कहते हैं। अब अगली पॉइंट की बात करें तो अगला पॉइंट क्या होता है, जो प्रकाश होता है ना, उसमें वर्ण विक्षेपण भी होता है। प्रकाश में क्या होता है प्यारे बच्चों, वर्ण विक्षेपण। अब आप कहेंगे सर जी वर्ण विक्षेपण क्या होता है, जरा सा उसके भी बारे में आप बता दीजिए। प्रकाश में वर्ण विक्षेपण होता है, तो बिल्कुल वर्ण विक्षेपण का मतलब होता है कि जो प्रकाश होता है ना, आप, आप लोग सोच रहे होंगे कि प्रकाश में केवल एक ही रंग होता है, ऐसा नहीं होता। वर्ण विक्षेपण का मतलब होता है प्रकाश में कई रंग होते हैं प्यारे बच्चों। जब प्रकाश किसी प्रिज्म पे पड़ता है जब कोई प्रकाश किसी प्रिज्म पर पड़ता है तो प्रिज्म में पड़ने के पश्चात वह सात रंगों में विभक्त हो जाता है। यह घटना वर्ण विक्षेपण कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं कि प्रकाश सात रंगों का मिश्रण होता है, इसीलिए जो प्रकाश जब किसी प्रिज्म पे पड़ता है तो सात भागों में बट जाता है। तो हमारी ये जो पॉइंट है वो होता है प्रकाश में वर्ण विक्षेपण। वर्ण विक्षेपण का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों? जब कोई प्रकाश किसी प्रिज्म पे गिरता, गिरने के पश्चात वो सात रंगों में बढ़ जाए तो यह घटना क्या कहलाता? वर्ण विक्षेपण कहलाता है। अब अब हमारी नेक्स्ट पॉइंट आती है प्यारे बच्चों। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या आती है कि जो प्रकाश होता है, प्रकाश में व्यतिकरण भी होता है। क्या होता है? प्रकाश में व्यतिकरण होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों? व्यतिकरण होता है, प्रकाश में व्यतिकरण होता है। अब आप कहेंगे सर व्यतिकरण मैं नहीं जानता, तो भाई आगे वाले जो अब नेक्स्ट हमारी लेक्चर आएगी उस लेक्चर में व्यतिकरण पे चर्चा जरूर करेंगे, क्योंकि वो व्यतिकरण से रिलेटेड ही है, परंतु यहाँ पर आया है तो यहाँ पर व्यतिकरण का मतलब हम बता दे रहे हैं। यानी अगर हम कहते हैं प्यारे बच्चों कि जैसे एक एक कोई स्रोत है, या हम कहते हैं ऐसे कोई दो स्रोत है जिनसे एक वर्णी, एक वर्णी मतलब एक रंग का कोई प्रकाश किरण निकल रहा है, ऐसे कोई दो स्रोत ले ले, ये दो स्रोत हो गए प्रकाश, मतलब प्यारे बच्चों ये ढक्कन और ये मार्कर, ये दो ठो प्रकाश स्रोत हो गए। अब इनसे भी एक रंग का प्रकाश किरण निकल रहा है, इनसे भी एक रंग का प्रकाश किरण निकल रहा है, तो किन्हीं दो प्रकाश स्रोत से एक वर्णीय प्रकाश निकलने वाली एक वर्णीय प्रकाश किरणों की तीव्रता कहीं कम होती है, कहीं पर ज्यादा होती है प्यारे बच्चों, कहीं पर कम होती, कहीं पर ज्यादा होती। ये घटना प्रकाश का क्या कहलाता? व्यतिकरण कहलाता। यानी हम कह सकते हैं कि किन्हीं भी स्रोत से एक वर्ण निकलने वाला एक वर्णीय प्रकाश की तीव्रता कहीं कम और कहीं क्या होता है, ज्यादा होता है। तो इस घटना को हम क्या कहते हैं? प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं प्यारे बच्चों। तो भाई ये हो गया प्रकाश में क्या होता है, व्यतिकरण होता है। नेक्स्ट पॉइंट होता है जो प्रकाश होता है प्यारे बच्चों, वो जो प्रकाश होता है ना, वो प्रकाश में विवर्तन भी होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों? विवर्तन होता है, प्रकाश में विवर्तन होता है। अब आप कहेंगे सर जी थोड़ा सा विवर्तन के बारे में भी चर्चा कर दीजिए। विवर्तन का मतलब होता है प्यारे बच्चों कि जब कोई प्रकाश किसी अवरोधक, जैसे प्रकाश जा रहा है उसके सामने कोई अवरोधक पड़ जाता है, कोई तीक्ष्ण किनारा पड़ जाता है, तो वो प्रकाश जो होता है ना थोड़ा सा उसी किनारे से कट जाती है, थोड़ा सा उस किनारे से कटी हुई प्रतीत होती है, तो यह घटना प्रकाश में विवर्तन कहलाता है। जैसे गाइस आप लोग किसी रूम में या किसी कमरे के कमरा होता है, आपने उस रूम या कमरे में देखा होगा बाहर से कटी हुई थोड़ी सी एक मुक्की होती है। अब आप जब कमरे में लाइट जल रही हो, कमरे में लाइट जल रही हो, तो आप जब जाते होंगे रूम से बाहर, ये आप हो गए रूम से बाहर खड़े हो गए, तो आप कभी आकलन कीजिए कि यहाँ से जो निकलने वाली लाइट होगी वो लाइट थोड़ी सी ऐसा लगता है कटी हुई प्रतीत हो रही होता है नहीं होता प्यारे बच्चों? अगर आप तक नहीं देखे होंगे तो जरूर देखिएगा जाके। अब ये नहीं कि जिसके घर में मुक्की नहीं हो मुक्की तोड़कर देखने लगो, बहुत मारे जाओगे, मुक्की उक्की मत तोड़ना।
ठीक बोलोगे सर जी बोले थे, देखना है नहीं देखना है जाने दो। तो प्यारे बच्चों, जब कोई प्रकाश जो होता है ना कि जब प्रकाश किसी अवरोधक या तीक्ष्ण किनारा, अवरोधक का मतलब ऐसे ऐसे प्रकाश जा रहा है, जब प्रकाश इस किनारे से होकर गुजरेगा तो थोड़ा सा कटा हुआ प्रतीत होगा। इसी घटना को हम क्या कहते हैं, विवर्तन कहते हैं भैया। अब सोचिए एक ही आदमी इतना गुण हो गए। अगला जो प्रकाश होता है ना उसमें ध्रुवण भी होता है। प्रकाश में क्या होता है प्यारे बच्चों, ध्रुवण होता है। प्रकाश में ध्रुवण होता है गाइस। अब जो ये ध्रुवण होता है इसकी भी चर्चा हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में करेंगे, टेंशन ना लीजिए। अभी नेक्स्ट टॉपिक की जब हम बात करेंगे तो वहां ध्रुवण, विवर्तन, व्यतिकरण ये सब सारी चीजें डिटेल से आने वाली प्यारे बच्चों। तो प्रकाश में क्या होता है, ध्रुवण होता है। अगली पॉइंट की अगर हम चर्चा कर लेते हैं, अगली पॉइंट की हम क्या चर्चा करें कि जो प्रकाश होता है ना, प्रकाश में विद्युत प्रभाव भी होता है। क्या होता है, प्रकाश में विद्युत प्रभाव होता है। अब आप कहेंगे सर जी ये बताइए विद्युत प्रभाव क्या होता है, ये बता दीजिए जरा सा। तो भैया इसको भी हम लोग आगे की तरफ पढ़ेंगे, परंतु आइए थोड़ा सा जानकारी लेते हैं विद्युत प्रभाव किसे कहते हैं। जैसे आपको पता होना चाहिए कि जो सभी धातु होती हैं, सभी प्रकार के धातु होते हैं प्यारे बच्चों, वो छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं। तो हमने मान लिया कि ये कोई धातु हो गया, ये कोई क्या हो गई, धातु हो गई। अब धातु में इलेक्ट्रॉन बाबू बैठे रहते हैं, इलेक्ट्रॉन बाबू क्या होते हैं, बैठे रहते हैं। अब क्या होता है कि जब किसी धातु के पृष्ठ पर, जब किसी धातु के पृष्ठ पर प्रकाश किरण क्या कराया जाता है, आपतित कराया जाता है, यानी प्रकाश किरणें पड़ती हैं। जब किसी धातु की पृष्ठ पर प्रकाश किरणें क्या होती हैं भैया, पड़ती हैं, यानी प्रकाश किरणें गिरती हैं, तो प्रकाश किरणों के गिरने के कारण प्यारे बच्चों, प्रकाश किरणों के गिरने के कारण जो ये इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, वो बाहर से ऊर्जा पा जाते हैं। जब प्रकाश किरणें इस पे गिरती हैं और ये इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, ऊर्जा पाते हैं, और ये इलेक्ट्रॉन ऊर्जा पाकर धातु की कक्षा से मुक्त हो जाते हैं, हम बाहर आ जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉन का मुक्त होना क्या कहलाता है, विसर्जन कहलाता है, इलेक्ट्रॉन विसर्जन कहलाता है प्यारे बच्चों। और ये मुक्त हुए इलेक्ट्रॉन किसी चालक में गति करने लगते हैं, जिससे धारा उत्पन्न होता है। इस घटना को हम प्रकाश वैद्युत प्रभाव कहते हैं। यानी प्यारे बच्चों, जब कोई प्रकाश किसी धातु पे गिरता है और धातु पे गिरने के पश्चात वो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन ऊर्जा ग्रहण करके इलेक्ट्रॉन उस कक्षा से क्या होता है, बाहर आ जाता है। क्या आ जाता है भैया, बाहर आ जाता है। और जैसे ही इलेक्ट्रॉन बाहर आता है तो इंसान आजकल के इतने चालाक है भाई, बाहर आ पाए ना, चलिए आप हमारे चालक में आइए, घूम फिर लीजिए। अब वो चालक में घूमने फिरने लगे तो हो गई धारा उत्पन्न। अब धारा उत्पन्न हो गई तो उसे हम प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं और इस घटना को प्रकाश वैद्युत प्रभाव कहते हैं। तो प्रकाश में ये भी गुण होता है कि प्रकाश जो दूसरे के धातु में वो प्रवेश करेंगे और इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देंगे, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल के धारा दे देंगे। चलो बात समझे? अब अगली पॉइंट आती है प्यारे बच्चों, अगली प्रकाश का गुण क्या होता है? प्रकाश जो होता है ना वो बेचारा एक रंग का नहीं चलता, प्रकाश कण व तरंग के रूप में चलता है। किसके रूप में चलता है प्यारे बच्चों? कण व तरंग के रूप में चलता है। क्या आप इतनी बात समझ पाए प्यारे बच्चों? प्रकाश कण व तरंग के रूप में चलता है। इसी कारण, इसी कारण जो है प्यारे बच्चों, प्रकाश की जो प्रकृति होती है, प्रकाश के प्रकृति को द्वैत प्रकृति कहते हैं। प्रकाश के प्रकृति को क्या कहते हैं? द्वैत प्रकृति कहते हैं। क्या किसी को कोई दिक्कत प्यारे बच्चों नहीं होना चाहिए। द्वैत प्रकृति क्यों कहते हैं? क्योंकि यार ये कण और तरंग दोनों के रूप में चलता है। अब प्रकाश कण के रूप में चलता है, इसके लिए भैया न्यूटन का नियम आया। किसका नियम आया? न्यूटन का नियम। और प्रकाश तरंग के रूप में चलता है, इनके लिए किन का नियम आया? हाइगेंस का नियम आया। तो मन में बेसब्रियां हो रही होंगी, मन में बेचैनी हो रहा होगा कि सर जी जल्दी से बता दीजिए कि न्यूटन का कणिकावाद सिद्धांत का नियम और हाइगेंस बाबू का नियम, भैया इन दोनों के नियम को हम जानेंगे, परंतु उससे पहले आप इनका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बात करेंगे हाइगेंस के कणिका सिद्धांत, सॉरी न्यूटन के कणिकावाद सिद्धांत का नियम और हाइगेंस के द्वितीयक का नियम। प्रथम हाइगेंस के सिद्धांत दो हैं, एक प्राथमिक एक द्वितीयक करके, तो उन सबको हम आसान भाषा में सीखेंगे। पहले आप इनका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। और एक बात प्यारे बच्चों, अगर आप तक अभी तक ने इस वीडियो को शेयर नहीं किया होगा ना, तो एक बार सभी दोस्तों के पास जम के एक बार शेयर तो कर दीजिए। तो गाइस क्या लिखा हमने? न्यूटन ने, न्यूटन ने या न्यूटन ने से नहीं होना चाहिए। देखो न्यूटन ने प्रकाश के कण की प्रकृति की व्याख्या करने के लिए प्रकाश के कण की प्रकृति, प्रकाश की कणात्मक, ये जो कणात्मक प्रकृति है प्यारे बच्चों, प्रकाश के कणात्मक प्रकृति का व्याख्या करने के लिए एक नियम प्रतिपादित किया। किस सन में प्रतिपादित किया था प्यारे बच्चों? 1675 में प्रतिपादित किया, जिसे हम न्यूटन का कणिकावाद सिद्धांत कहते हैं। अब इस सिद्धांत की विशेषताएं क्या होती हैं? पहला पॉइंट देखना, सबसे पहला पॉइंट प्यारे बच्चों, इन्होंने बताया ना कि जो प्रकाश स्रोत होती हैं, ये जैसे हमने कह दिया कि ये कोई प्रकाश स्रोत हो गए, ये क्या हो गए? कोई प्रकाश स्रोत। अब प्रकाश स्रोत क्या होता है? जिनसे प्रकाश बाहर की तरफ निकलती है, ये कोई प्रकाश स्रोत हो गया। अब इनसे जो प्रकाश किरण निकलती है ना, वो बोल रहे हैं न्यूटन भैया बोले कि किसी भी प्रकाश स्रोत से जो निकलने वाली प्रकाश होती है वो कण के रूप में उत्सर्जित होती है, मतलब एक कण के रूप में आगे की तरफ चलती है। प्यारे बच्चों, जो हम लोग इतनी देर तक पढ़ रहे थे कि जो एक सीधी लाइन खींचते थे तो वो हम क्या दिखाते थे, एक किरण के रूप में। परंतु न्यूटन भैया आए और उन्होंने उन्होंने पहला सिद्धांत दिए कि जो प्रकाश होता है ना वो छोटे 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 कणों से मिलकर बना होता है। यानी हम कह सकते हैं कि प्रकाश जो होता है वो कण के रूप में संचरित करता है, कण के रूप में आगे की तरफ बढ़ता है। क्या आप इतनी बात समझ पाए? ये था इनका पहला सिद्धांत, ये था भैया हाइगेंस का पहला सिद्धांत। तो इनमें, सॉरी हाइगेंस नहीं, न्यूटन बाबू, हाइगेंस का नाम बहुत ही जल्दी जल्दी आ रहे हैं, वो भी बहुत जल्दी से आने वाले हैं, टेंशन ना लीजिए प्यारे बच्चों। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि प्रकाश अति सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, अति सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, कणों से मिलकर बना होता है और ये कण के रूप में आगे की तरफ बढ़ते हैं, ये कण के रूप में आगे की तरफ, आगे की तरफ बढ़ते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। इतनी बात आपकी क्लियर हो गई प्यारे बच्चों। तो अब हम इन, इसको मूव कर देते हैं। तो अब सेकंड की बात करेंगे। जो दूसरी पॉइंट इनकी ये होती है कि जब ये जो प्रकाश के जो कण होते हैं ना, ये जब किसी वस्तु पे पड़ते हैं और उस वस्तु से टकरा कर जब हमारी आंखों को दिख पड़ता है, ये जब हमारे आंखों पे पड़ती है तो हमको वो वस्तु दिखाई पड़ता है। इन्होंने बोला कि जो प्रकाश स्रोत से निकलने वाली कण है, ये भैया ये जो प्रकाश स्रोत अभी आप बनाए थे, मिटा दिए जल्दी में, इससे जो निकलने वाली जो प्रकाश कणे हैं, ये जो प्रकाश कणे हैं ना, ये जब किसी वस्तु से किसी वस्तु पे पड़ती हैं और उस किस, जैसे ये कोई वस्तु हो गया, ये कोई वस्तु हो गया, जब इस वस्तु पे ये प्रकाश कणे पड़ेंगी और प्रकाश कणे पड़ने के बाद इससे लौट कर हमारे आंखों को क्या करती हैं, हमारे आंखों पे पड़ती हैं, तो वो वस्तु हमको दिखाई पड़ता है। ये रहा इनका दूसरा सिद्धांत। अब तीसरा सिद्धांत क्या है जानते हैं प्यारे बच्चों? जो तीसरा सिद्धांत है बोल रहे हैं कि ये जो प्रकाश के कण है ना, ये जो प्रकाश के कण है, इनकी जो चाल होती है वो तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। ये तो आप सोच रहे होंगे यार ये तो सर जी केवल न्यूटन तो केवल हम लोगों को बेवकूफ बना रहा था। न्यूटन बेवकूफ नहीं बना रहा था, न्यूटन बता रहे थे जो चीज आप लोगों ने किरण के रूप में पढ़ा, तरंग के रूप में, वही चीज कण के रूप में बता रहे थे, समझे आप? अब देखिए उन्होंने बोला कि प्रकाश स्रोत से निकलने वाली प्रत्येक कणों की जो चाल होती है वो तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। ये नहीं कि इसका कम इसका ज्यादा इसका ज्यादा कम, ऐसा कुछ भी नहीं होता।
ये इनकी तीसरी सिद्धांत थी। चौथी सिद्धांत क्या थी प्यारे बच्चों जानते हैं? ये जो प्रकाश के जो कण होते हैं, ये जो छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है, इसमें सात रंगों का मिश्रण होता है। अब वहीं आप पहले वही पढ़ के आए कि प्रकाश में वर्ण विक्षेपण होता है, तो प्रकाश सात रंगों का मिश्रण नहीं होगा, जब सात रंग होंगे तभी तो वर्ण विक्षेपण होगा। तो न्यूटन ने वही बताया, न्यूटन ने तीसरे में क्या बता दिया कि जो प्रकाश के कण होते हैं वो सात रंगों के बने होते हैं, यानी सात रंगों का क्या होता है भैया, मिश्रण होता है। ठीक, तो आइए हम इन सब चीजों को लिख लेते हैं, फिर उसके बाद हम आ जाएंगे हाइगेंस भैया के पास। बस इतना ही चीज ये तो ये बताए थे। आ जाइए देखिए क्या करते हैं। दूसरा उन्होंने क्या बताया कि प्रकाश स्रोत से निकलने वाली, निकलने वाले प्रत्येक कण की चाल, प्रत्येक कण की चाल तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। ठीक, अब थर्ड पॉइंट उन्होंने क्या बताया था प्यारे बच्चों? थर्ड पॉइंट उन्होंने क्या बताया था? प्रकाश स्रोत से निकलने वाले, प्रकाश स्रोत से निकलने वाली कणिकाएं, कणिकाएं जब किसी वस्तु पर पड़ती हैं, जब किसी वस्तु पर पड़ती हैं तब वह वस्तु हमको दिखाई पड़ता है। ठीक, ये आपका थर्ड पॉइंट हो गया। और फोर्थ पॉइंट उन्होंने क्या बताया था प्यारे बच्चों? फोर्थ पॉइंट ये बताए थे कि जो प्रकाश की जो कण होती है उसमें कितने रंग होते हैं? सात। यानी प्रकाश के कण, प्रकाश के कणों का रंग या प्रकाश के कण, कण, प्रकाश के कण सात रंगों से मिलकर बने होते। कितने रंगों से प्यारे बच्चों? सात रंगों से मिलकर बने होते हैं। सात रंगों से मिलकर क्या होते हैं प्यारे बच्चों? बने होते हैं। ये है आपका चौथा पॉइंट। लास्ट पांचवा जो पॉइंट है इनका ये है प्यारे बच्चों कि पांचवा पॉइंट ये है कि जो प्रकाश कणिकाएं होती हैं उनमें जो ऊर्जा होती है वो गतिज ऊर्जा के रूप में होती है। अब बताओ कैसे? अभी मैंने बताया था ना जो ये कण होते हैं वो हमेशा गतिशील होते हैं, तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड। तो ये प्रत्येक कण में जो ऊर्जा होगी वो गतिज ऊर्जा के रूप में होती है। किसके रूप में होती है? गतिज ऊर्जा के रूप में। तो जो हमारी नेक्स्ट पॉइंट है वो नेक्स्ट पॉइंट क्या लिख सकते हैं? नेक्स्ट पॉइंट हम लिख देंगे कि प्रकाश की कड़ी कणों में कणों में ऊर्जा गतिज ऊर्जा के रूप में होती है। किस ऊर्जा के रूप में होती है? गतिज ऊर्जा के रूप में होती है। यह है प्यारे बच्चों आपका न्यूटन के कणिकावाद का सिद्धांत। आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उम्मीद है कि आपको न्यूटन का कणिकावाद सिद्धांत जरूर समझ में आया होगा। अब हम बातें करेंगे हाइगेंस के तरंग सिद्धांत। ठीक, तो गाइस जो हमारी थर्ड टॉपिक है वो है हाइगेंस के तरंग का सिद्धांत। हाइगेंस के तरंग का सिद्धांत। प्यारे बच्चों जो हाइगेंस के तरंग का सिद्धांत है उसकी चर्चा करने से पहले केवल मैं आपका दो मिनट ये लेना चाहूंगा कि अभी मन में प्रश्न ये आया प्यारे बच्चों कि हो सकता है आप लोगों से पूछ लेते हैं कि अगर कोई आपसे मिल गया और पूछ लिए कि बताओ न्यूटन का कणिकावाद सिद्धांत क्यों लागू नहीं हुआ या न्यूटन का कणिकावाद सिद्धांत विफल क्यों रहा, तो प्यारे बच्चों आप उनको एक जवाब दीजिएगा कि न्यूटन के कणिकावाद सिद्धांत के आधार पे प्रकाश के व्यतिकरण और ध्रुवण आदि घटनाओं का व्याख्या नहीं किया जा सका। एक बार फिर से मैं बोल रहा हूं, न्यूटन के कणिकावाद सिद्धांत के नियम के अनुसार प्रकाश के व्यतिकरण और ध्रुवण की व्याख्या नहीं किया जा सका, और यदि प्रकाश कण के रूप में चलता है और न्यूटन के कणिकावाद सिद्धांत का पालन किया जाए तो सघन माध्यम में प्रकाश की चाल अधिक होनी चाहिए और विरल माध्यम में प्रकाश की चाल कम होनी चाहिए। क्या प्यारे बच्चों ऐसा पॉसिबल है? ऐसा कभी नहीं पॉसिबल हो सकता कि सघन माध्यम में प्रकाश की चाल ज्यादा हो और विरल माध्यम में प्रकाश की चाल कम हो। तो न्यूटन ने, न्यूटन का जो कणिकावाद सिद्धांत का नियम था यहीं पर फेल हो जाता था कि उनके नियम के द्वारा दो दो चीजों की व्याख्या नहीं की जा सकती थी और साथ में जो ये सघन माध्यम में प्रकाश की चाल अधिक होने की बात हो रही थी और विरल में कम होने की, ये चीज जो है न्यूटन के नियम की विफलताएं थी प्यारे बच्चों। तो अब हम समझेंगे हाइगेंस के तरंग सिद्धांत का नियम, यानी हाइगेंस ने अपने तरंग सिद्धांतों के नियम में क्या दिया था। तो सबसे पहला पॉइंट चर्चा करते हैं प्यारे बच्चों, हाइगेंस ने बताया जिस प्रकार न्यूटन बाबू बता के गए थे कि प्रकाश कण के रूप में चलता है, उसी प्रकार हाइगेंस ने बता के गए कि प्रकाश तरंग के रूप में चलता है। किसके रूप में चलता है? तरंग के रूप में चलता है। चलिए, लोगों ने हाइगेंस की बात मानना शुरू कर दिया कि प्रकाश तरंग के रूप में चलता है। तो हाइगेंस से पूछा गया कि भाई आप बताओ प्रकाश तरंग के रूप में चलता है तो इसको सिद्ध करके दिखाइए। तो उन्होंने बताया कि जो प्रकाश होती है वो तरंग के रूप में तो चलती है, तरंग के रूप में चलती है, परंतु जब लोगों ने पूछा तरंग को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, तब हाइगेंस ने बताया कि हम मान लेते हैं कि हमारे चारों तरफ एक ऐसा माध्यम है जो कि भारहीन है। उन्होंने चारों तरफ एक ईथर माध्यम की कल्पना कर लिए और ईथर को उन्होंने बता दिया भारहीन है। तो हाइगेंस ने अपने सिद्धांत में यही बताया प्यारे बच्चों कि हाई जो प्रकाश होती है वो तरंग के रूप में चलती है। और लोगों ने जब पूछा कि बताओ भैया तरंग को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, तो हाइगेंस ने बताया कि मान लेते हैं सर्वव्यापी मतलब सभी जगह एक भारहीन ईथर माध्यम उपस्थित है जिसके सहारे प्रकाश जो होता है वो चल सकता है। उन्होंने बताया कि जो प्रकाश की जो तरंग, प्रकाश जो तरंग के रूप में चलता है, प्रकाश के तरंग की चाल तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होता है प्यारे बच्चों। और उन्होंने बताया कि जब ये प्रकाश की तरंगे किसी वस्तु पे पड़ती हैं, पड़ने के पश्चात वो हमारे आंखों को जागृत करती है, हमारे आंखों को उद्दीप्त करती हैं, जिसके कारण वो वस्तु हमको दिखाई पड़ता है। यही है हाइगेंस के सिद्धांत का नियम। आइए हमें उसको लिखते हैं, लिखने के बाद समझते हैं। गाइस, जो हम लोगों ने समझा था वो चीजें आपको लिख के दिखाई पड़ रही होंगी। क्या करा है कि हाइगेंस के जो तरंग सिद्धांत है प्यारे बच्चों वो 1678 ईस्वी में प्रतिपादित किया गया था। किसने प्रतिपादित किया था? हॉलैंड के वैज्ञानिक हाइगेंस ने प्रतिपादित किया था प्यारे बच्चों। अब वो नियम क्या कहता है कि इस नियम के अनुसार जो प्रकाश होती है वो तरंग के रूप में चलता है प्यारे बच्चों, और जो प्रकाश की जो तरंगे होती हैं वो जब किसी स्रोत से बाहर की तरफ निकलती हैं तो वो प्रकाश की चाल से आगे की तरफ बढ़ती चली जाती हैं, सभी दिशाओं में फैलती चली जाती हैं। प्यारे बच्चों, जैसे अगर हम लोग किसी रूम में प्रकाश, प्रकाश स्रोत को जलाते होंगे, बल्ब को जलाते होंगे, तो बल्ब से निकलने वाली प्रकाश सभी रूम के सभी जगह, सभी जगहों पर धीरे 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 वो प्रकाश क्या हो जाता है, फैल जाता है। प्यारे बच्चों, आप इसका एग्जाम्पल ऐसे समझ सकते हैं कि जब हम किसी घर में एक कैंडल को जलाते हैं तो कैंडल से निकलने वाली प्रकाश एकाएक सभी जगह नहीं फैल जाती है, ऐसे धीरे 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 फैलती है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी भी स्रोत से निकलने वाला जो प्रकाश होता है वो तरंग के रूप में प्रकाश की चाल से आगे की तरफ बढ़ती है। आगे कर रहा है, जब लोगों ने पूछा कि भाई तरंग है तो तरंग को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, तो अब हाइगेंस ने बताया कि तरंग को चलने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है। तो उन्होंने कहा भाई हम मान लेते हैं कि हमारे चारों तरफ एक ईथर माध्यम मान लिया उन्होंने, और जो कि बता दिया कि ईथर भारहीन है, मतलब ईथर में कोई ईथर, ईथर का कोई भी द्रव्यमान नहीं है। तो प्यारे बच्चों अब आप एक बार फिर से इनको पढ़ लीजिएगा। उम्मीद है कि आपको हाइगेंस के तरंग सिद्धांत आपको जरूर समझ में आ गया होगा। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर अब हम चर्चा करने वाले हैं तरंगाग्र की। फिर तरंगाग्र के बाद हम चर्चा करेंगे द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत। फिर लास्ट में चर्चा करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर परावर्तन और अपवर्तन की व्याख्या। फिर उसके बाद क्लास का अंत कर देंगे प्यारे बच्चों। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो गाइस जो अब हमारी चौथी टॉपिक है इस आज की क्लास की, जो प्यारे बच्चों ये चौथा टॉपिक है वो प्यारे बच्चों है तरंगाग्र। अर्थात हम देखेंगे तरंगाग्र क्या होता है। प्यारे बच्चों तरंगाग्र की परिभाषा ध्यान से समझना, क्योंकि ये हाइगेंस के द्वितीयक द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत का पहला नियम है प्यारे बच्चों। तो तरंगाग्र समझ लीजिएगा, आराम से आपको तरंगाग्र समझा रहे हैं प्यारे बच्चों। हम लोगों ने बचपन में कुएं में पत्थर को खूब डाला होगा, डाले हैं नहीं डाले हैं? शांत जल में किसी पत्थर को जरूर फेंका होगा, फेंके हैं या नहीं फेंके हैं प्यारे बच्चों? बिल्कुल फेंके होंगे। तो जब हम किसी शांत जल में किसी पत्थर को फेंकते हैं तो शांत जल में एक प्रकार का हलचल उत्पन्न हो जाता है, उसे हम तरंग कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? तरंग। और वो उत्पन्न हलचल ही, हलचल जो होता है एकदम किनारे तक चला जाता है प्यारे बच्चों। क्या ऐसा होता है? तो भाई जितने लोगों ने ऐसा किया है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि मैंने बचपन में ऐसा शैतानी किया था, परंतु वो शैतानी समझ नहीं पाए कि वहां तरंग होता है प्यारे बच्चों। तो जरूर कमेंट करके बताइएगा कि हमने भी शैतानी किया। भाई अगर आप लोग मुझसे जानना चाहते हैं तो मैंने कई बार किया है, परंतु वहां नहीं समझ पाए थे, परंतु जब बारह पढ़े, बारह पढ़ने के बाद आप लोग को पढ़ाने लगे तो तब समझ में आया कि हाँ ये तरंग होता है यहाँ पर। ठीक, तो प्यारे बच्चों आइए हम उसी को समझते, तरंगाग्र को समझना है तो ध्यान से समझिएगा। हमने कह दिया कि ये शांत जल में आपने एक पत्थर फेंक दिया, ठीक, पत्थर फेंक दिए, तो पत्थर फेंकने के बाद जो तरंगे थी वो कुछ इस प्रकार निकलने लगी, इधर की तरफ भी गई, चारों तरफ निकलती है ना प्यारे बच्चों। तो चारों तरफ निकलने के लिए भैया हम इनको समझने के लिए चारों तरफ दिखा रहे हैं, तो ऐसा समझिए कि ये पत्थर ये अपने फेंका था और ये ऐसे करके हो गई, ठीक ना। चलिए थोड़ा सा ये ऐसे कर देते हैं, और फिर उसके बाद इधर भी तो ऐसे ऐसे निकली होगी, ठीक, इधर भी निकल गई, ये इस प्रकार, इसी प्रकार प्यारे बच्चों इधर भी निकली होंगी ऐसे करके। यानी किसी शांत जल में जब हम लोग पत्थर को फेंकते हैं तो पत्थर से जो निकलने वाली हलचल होती है वो चारों तरफ ऐसे ऐसे फैलती चली जाती है। ठीक, अब हम समझेंगे तरंगाग्र की परिभाषा, एकदम बढ़िया वाला। ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों, अगर मैं बोलूं, मैं अगर बोलूं इस बिंदु की बात करूं प्यारे बच्चों, इस बिंदु की बात करूं, यहां इस बिंदु की बात करूं, यहां, यहां पर इस बिंदु की बात करूं, ठीक ना। अगली पॉइंट प्यारे बच्चों, अगर हम यहां पर इस बिंदु की बात करें, अगले पॉइंट की बात करें तो यहां या तो यहां पर ले लें, यहां इस बिंदु की बात करें, और इनको हम क्या कर दें, मिला दें, इनको क्या कर दें, हम मिला दें। तो ये देखिए हम लोगों ने जब इसको मिला एक पॉइंट, दो पॉइंट, ये तीन पॉइंट, ये चार पॉइंट, ये देखिए बच्चों ध्यान से देखिएगा कि किसी माध्यम में उत्पन्न जो तरंग के कण होते हैं, किसी माध्यम में जो ये उत्पन्न तरंग के जो ये छोटे छोटे कण हैं, अगर वो कंपन की समान कला में हो और उस पर अगर हम लोग एक पृष्ठ खींच दें, एक काल्पनिक पृष्ठ खींच दें, उसे हम क्या कहते हैं भैया, तरंगाग्र कहते हैं। क्या कहते हैं, तरंगाग्र कहते हैं। एक बार फिर से हम समझते हैं प्यारे बच्चों, यानी किसी माध्यम में खींची गई वह काल्पनिक पृष्ठ, किसी माध्यम में खींची गई वह काल्पनिक पृष्ठ जिस पे उपस्थित माध्यम के प्रत्येक कण, माध्यम के प्रत्येक कण समान कला में हो, वो तरंगाग्र कहलाता है। बोलो ये वाली परिभाषा डिफिनीशन जो है आपके दिमाग में जा रहा है या नहीं जा रहा? इससे भी सरल प्यारे बच्चों कोई भी परिभाषा नहीं होने वाली है। एक बार फिर से देख लो यारो, मैंने क्या कहा कि किसी माध्यम में उपस्थित या किसी माध्यम में खींची गई वह काल्पनिक पृष्ठ, ये एक प्रकार का आपने काल्पनिक पृष्ठ खींचा ना, तो किसी माध्यम में खींची गई वह काल्पनिक पृष्ठ जिस पे उपस्थित माध्यम के सभी कण, माध्यम के सभी कण समान कला। अब कहोगे सर जी जरा सा बता दीजिए समान कला का मतलब क्या होता है। देखो ये वाला कण भी आगे की तरफ बढ़ने का प्रयास कर रहा है, ये वाला कण भी आगे की तरफ बढ़ने का प्रयास कर रहा है, ये वाला कण भी आगे की तरफ, ये वाला कण भी आगे, मतलब सभी कण आगे की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर, या हम कहते हैं सभी कण अपने इस समय शून्य की स्थिति में है प्यारे बच्चों, एकदम माध्य स्थिति में है। तो हम यहाँ ये कह सकते हैं। अगर जैसे मैंने अगला पॉइंट ले लिया, अगला वाला पॉइंट अगर मैं ये वाला ले लूं प्यारे बच्चों, और यहां पर ले लूं, यहां पर ले लूं, अब इनको अगर मिला दो तो देख लो यहां पर ये जो क-, ये जो आपने पृष्ठ खींचा, ये भी पृष्ठ क्या कहलाएगा, तरंगाग्र कहलाएगा। क्योंकि देखो इस पे उपस्थित ये कण, ये जो कण है, ये कण है और ये कण, ये चारों कण अपनी अधिकतम यानी अपनी आयाम की स्थिति में है प्यारे बच्चों, और एक और सबकी समान कला है, यानी ये भी अपनी अधिकतम पोजीशन, ये भी अधिकतम, ये भी अधिकतम, ये भी अधिकतम, तो इन्हें हम क्या कहते हैं, तरंगाग्र कहते हैं। तो उम्मीद है कि आपको तरंगाग्र की परिभाषा समझ में आया होगा प्यारे बच्चों। एक बार मैं फिर से बताना चाह रहा हूं कि माध्यम में स्थित वह काल्पनिक पृष्ठ, किसी भी माध्यम में स्थित वह काल्पनिक पृष्ठ जिसमें उपस्थित सभी कण कंपन की समान कला में होते हैं, वो वेव फ्रंट या तरंगाग्र कहलाता है प्यारे बच्चों। तरंगाग्र तीन प्रकार के होते हैं, एक गोली तरंगाग्र, एक समतल तरंगाग्र, एक बेलन तरंगाग्र। प्यारे बच्चों, एक गोली तरंगाग्र, एक समतल तरंगाग्र और एक बेलन तरंगाग्र। आइए अब हम समझते हैं सबसे पहले गोलीय तरंगाग्र क्या होता है प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखना, गोली तरंगाग्र क्या होता है। गोली तरंगाग्र की एकदम मक्खन वाली परिभाषा मैं बता रहा हूं प्यारे बच्चों, और पूरा यूट्यूब छान के मार, यूट्यूब छान लीजिएगा और आ जाइएगा, बताइएगा सर जी आपने ये कौन सा परिभाषा बताया, ये तो परिभाषा इतना सरल वाला डिफिनीशन कोई नहीं बताता। आइए देखिए गोलीय तरंगाग्र क्या होता है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना गोलीय तरंगाग्र क्या होता है। ऐसा समझो कि यदि प्रकाश स्रोत जो है, ये ये बाबू साहब जो आपने यहाँ पर पत्थर फेंका था ना, उसको हम प्रकाश स्रोत मान रहे हैं। यदि प्रकाश स्रोत बिंदु रूपी हो, एकदम छोटा हो, एकदम गोला हो, यदि प्रकाश स्रोती का हो भैया, यदि प्रकाश स्रोत बिंदु रूपी हो तो इनसे समान दूरी पर खींचा गया पृष्ठ, इनसे समान दूरी पर, इस स्रोत से समान दूरी पर, इस बिंदु स्रोत से समान दूरी पर खींचा गया पृष्ठ क्या कहलाता है? गोलीय तरंगाग्र कहलाता है। एक बार फिर से बोलो, यदि प्रकाश स्रोत बिंदु रूपी हो और बिंदु से समान दूरी पर, समान दूरी पर खींचा गया काल्पनिक पृष्ठ क्या कहलाता है? गोलीय तरंगाग्र कहलाता है। इतनी बात समझ में आई प्यारे बच्चों। अगर हम बात करें समतल तरंगाग्र की, तो अगर हम बात करें प्यारे बच्चों समतल तरंगाग्र की, तो समतल तरंगाग्र क्या होता है कि यदि ये जो स्रोत है ना, ये बिंदु स्रोत काफी दूरी पर हो, बहुत ही अधिक दूरी पर हो, बिंदु स्रोत जो है जिस स्रोत से प्रकाश किरणें निकल रही हैं वो प्रकाश स्रोत काफी दूरी पर हो, तो तब उस समय खींची गई, अब देखो इनसे प्रकाश किरणें ऐसे बाहर की तरफ निकलेंगी ऐसे, तो उस समय अब देखिए ये जो आप पृष्ठ खींचोगे, ये जो पृष्ठ आप खींचोगे ये कौन सा कहलाएगा? समतल तरंगाग्र कहलाएगा। क्यों? क्योंकि जो प्रकाश स्रोत है प्यारे बच्चों वो इस पृष्ठ से काफी दूरी पर है, इसलिए जो इसकी वक्रता होती, वक्रता मतलब प्यारे बच्चों ये घूमना, ये वक्रता, वक्रता मतलब होता है घुमाव, वक्रता जो होती है वो बढ़ जाती है। जैसे ही किसी गोले की वक्रता बढ़ जाएगी वो गोला समतल में हो जाता है और इसकी त्रिज्या जो है क्या हो जाती है प्यारे बच्चों, वो भी आपकी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो ध्यान से देखना कि यदि प्रकाश स्रोत आपका काफी दूरी पर होता है तो उस समय पृष्ठ पे उस समय खींचा गया जो पृष्ठ होता है वो समतल तरंगाग्र कहलाता है। सबसे पहला, यदि प्रकाश स्रोत बिंदु रूपी है तो स्रोत से चारों तरफ खींची गई काल्पनिक पृष्ठ गोली तरंगाग्र कहलाता है। यदि प्रकाश स्रोत बिंदु रूपी हो और अधिक दूरी पर हो तो उस समय खींची गई काल्पनिक पृष्ठ समतल तरंगाग्र कहलाता है। प्यारे बच्चों लास्ट आता है आपका कौन सा आता है प्यारे बच्चों, बेलनीय तरंगाग्र। कौन सा आता है, बेलनीय तरंगाग्र। तो बेलनीय तरंगाग्र क्या होता है जरा सा बता दो यार दोस्तों। बेलनीय तरंगाग्र क्या होता है, यदि जो प्रकाश स्रोत होता है ना वो एक स्लिट जैसा, एक स्लिट मतलब होता है कि कह लिया जाए एक पतली पतली सी झिल्ली जैसा, एक पट, पतली सी पट्टी जैसा हो। यदि प्रकाश स्रोत एक पतली पट्टी नुमा हो, जैसे आप लोग ट्यूबलाइट देखते होंगे, तो उसके चारों तरफ खींची गई काल्पनिक पृष्ठ बेलन के आकार का होगा, तो वो क्या कहलाता है, बेलनीय तरंगाग्र कहलाता है। एक बार फिर से प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि अब हम जब तरंगाग्र की परिभाषा लिखेंगे और उनको सबको देखेंगे, लिखा हुआ परिभाषा आपके सामने आएगा तो आप जरूर समझ जाएंगे प्यारे बच्चों। तो आइए हम परिभाषा लिख लेते हैं, उम्मीद है कि आपको समझ में भी आया होगा अभी तक। गाइस जो हमने समझा है वो हम लोगों ने यहाँ पर लिख लिया है। आइए देखते हैं कि तरंगाग्र क्या है, एक बार लिखकर समझते हैं। क्या लिखा गया है कि किसी माध्यम में खींची गई वह काल्पनिक पृष्ठ जिसमें उपस्थित प्रत्येक कण कंपन की समान कला में होते हैं वो तरंगाग्र कहलाता है प्यारे बच्चों। ऐसा ही अभी हमने पिछले कुछ मिनटों पहले में हमने आपको समझाया था प्यारे बच्चों। अब हम जानते हैं जो प्रकाश स्रोत होता है उसके प्रकृति के आधार पे तरंगाग्र को तीन प्रकार, तरंगाग्र को तीन भागों में बांटा गया। सबसे पहला होता है गोली तरंगाग्र। गोली तरंगाग्र मैंने क्या परिभाषा बताया कि यदि प्रकाश स्रोत बिंदु रूपी हो और स्रोत से, ये यस जो है स्रोत है, स्रोत से समान दूरी पर खींची गई ये काल्पनिक पृष्ठ क्या कहलाता है प्यारे बच्चों, गोलीय तरंगाग्र कहलाता है। तो यही चीज आप देखिए यहां पर लिखा गया है कि यदि प्रकाश स्रोत बिंदु रूपी हो और स्रोत से समान दूरी पर ये खींची गई ये खींची गई ये काल्पनिक पृष्ठ, खींची गई काल्पनिक पृष्ठ क्या कहलाता है, गोली तरंगाग्र कहलाता है। आगे क्या करा, दूसरा जो प्रकार होता है वो समतल तरंगाग्र होता है प्यारे बच्चों। समतल तरंगाग्र क्या करा कि यदि यही जो प्रकाश स्रोत है वो अनंत दूरी पर हो, यानी जो प्रकाश किरणें हैं वो काफी दूर से आ रही हो, तो उस समय जो तरंगाग्र खींचा जाता है, ये देखिए उस समय ये जो तरंगाग्र खींचे गए हैं, ये दोनों जो तरंगाग्र हैं प्यारे बच्चों, ये दोनों तरंगाग्र समतल तरंगाग्र कहलाता है। कौन सा तरंगाग्र कहलाता है प्यारे बच्चों? समतल तरंगाग्र कहलाता है। तीसरा आता है बेलनकार तरंगाग्र। बेलनकार तरंगाग्र क्या होता है कि यदि प्रकाश स्रोत जो है इस नुमा हो, रेखीय नुमा हो, या हम कहते हैं स्लिट नुमा हो, एक पतले पट्टी नुमा हो, एक ट्यूबलाइट नुमा हो, तो उस समय उसके चारों तरफ खींची गई जो काल्पनिक पृष्ठ होगी जिसपे कंपन के कण समान कला में होंगे, उसे हम बेलनकार तरंगाग्र कहते हैं। यानी हम कह सकते हैं प्यारे बच्चों, यानी यदि प्रकाश स्रोत आपका स्लिट नुमा हो, एक पतले पट्टी नुमा हो, तो उस समय खींची गई तरंगाग्र क्या कहलाता है? बेलनकार तरंगाग्र कहलाता है। उम्मीद है कि आपको ये चौथा नंबर जो टॉपिक है वो बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम बातें करेंगे अगले टॉपिक की। अगला टॉपिक है हाइगेंस के तरंग की, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत। आइए हम उसको समझते हैं। तो गाइस जो अब हमारी अगली टॉपिक है वो हमारी टॉपिक रहने वाली है प्यारे बच्चों, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत। यानी अब हम समझेंगे हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत क्या है प्यारे बच्चों। वो प्रमुख रूप से तीन प्रकार की होती हैं हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत। आइए हम सबसे पहला जो सिद्धांत है उसे हम लोग समझ चुके भी हैं और उनको अभी हम लोगों ने पढ़ा भी तरंगाग्र। आइए वो देखते हैं क्या करा कि जब हम किसी माध्यम में, जब किसी माध्यम में उपस्थित तरंग स्रोत, यानी प्यारे बच्चों जैसे हमने कहा कि ये आप लोगों ने भी कहा था ना कि एक प्रकाश स्रोत हो गया तो प्रकाश स्रोत से क्या निकलता है, प्रकाश बाहर की तरफ निकलता है। मैंने उसी प्रकार कह दिया कि भैया एक तरंग स्रोत हो गया। अब जब तरंग स्रोत से तरंगे बाहर की तरफ निकलेंगी तो जो माध्यम के जो कण होंगे, ये जो वायु के कण होंगे या कुछ भी जो माध्यम के कण होंगे, तो वो कण क्या करने लगते हैं, इधर उधर इधर उधर ऐसे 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 इधर उधर इधर उधर की तरफ क्या करने लगते हैं, कंपन करने लगते हैं, ऐसे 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 क्या करने लगते हैं, कंपन करने लगते हैं, ऐसे ऐसे करके। मतलब कहने का मतलब है कि जब किसी तरंग स्रोत से तरंग बाहर की तरफ निकलता है, जब किसी तरंग स्रोत से तरंगे बाहर की तरफ निकलती हैं, तो जो माध्यम के कण रहते हैं, ये छोटे छोटे कण हैं, ये इधर उधर इधर उधर ऐसे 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 ऐसे, ऐसे कंपन करने लगते हैं।
कंपन करने लगते हैं प्यारे बच्चों। तो, तो जो कंपन करने लगते हैं तो उसी माध्यम में स्थित, इसी माध्यम में, जैसे ये माध्यम हो गया तो इसी माध्यम में स्थित एक काल्पनिक पृष्ठ, एक काल्पनिक पृष्ठ जिस पे कंपन वाले, कंपन करने वाले जो कण हैं वो समान कला में होते हैं, उन्हें हम तरंगाग्र कहते हैं प्यारे बच्चों। और यदि स्रोत बिंदु रूपी है तो गोली तरंगाग्र, यदि प्रकाश स्रोत काफी दूरी हो तो समतल तरंगाग्र कहलाता है। यही हाइगेंस के प्रथम नियम है, यही हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का प्रथम सिद्धांत है प्यारे बच्चों। एक बार मैं फिर से आपको बताना चाहता हूं कि हाइगेंस ने द्वितीयक तरंगिकाएं जो सिद्धांत है उसे किसे कहते हैं, तो हाइगेंस ने तरंग के संचरण को चलने के लिए कि तरंग चलता कैसे है उसको चलने के लिए उन्होंने एक नियम बताया भैया, उस नियम को हम हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत कहते हैं। उनमें उन्होंने सबसे पहला नियम बताया था प्यारे बच्चों कि जब किसी तरंग स्रोत से, जैसे ये तरंग स्रोत हो गया, इनसे जब तरंगे बाहर की तरफ निकलेंगी तो जो इसके, जो अब ये आपका माध्यम हो गया प्यारे बच्चों, ये तरंगे बाहर की तरफ निकलेंगी तो जो माध्यम के कण है ना वो इधर उधर इधर उधर इधर उधर कंपन करने लगते हैं। तो कंपन, सभी कण कंपन करने लगते हैं, परंतु माध्यम में एक ऐसा पृष्ठ हम कल्पना करेंगे जिसपे कंपन करने वाले सभी कण समान कला में होंगे, उन्हें हम तरंगाग्र कहते हैं। और यदि प्रकाश स्रोत गोली है तो गोली तरंगाग्र, यदि सम, आ, काफी दूर पे है तो समतल तरंगाग्र होता है प्यारे बच्चों। तो यही है हाइगेंस के सिद्धांत का पहला नियम। दूसरा नियम उन्होंने क्या बताया कि दूसरा नियम उन्होंने यह बताया प्यारे बच्चों कि तरंगाग्र में उपस्थित माध्यम के जो कण हैं, तरंगाग्र में उपस्थित जो माध्यम के माध्यम में जो कण हैं वो क्या करते हैं, माध्यम के कण एक नए तरंग स्रोत का कार्य करते हैं, जिससे नई तरंगे सभी दिशाओं में निकलती हैं और जिसे हम क्या कहते हैं, द्वितीयक तरंगिकाएं कहते हैं प्यारे बच्चों। इनको समझने के लिए हम ये ऊपर वाले पोर्शन को मिटा रहे हैं प्यारे बच्चों, यहां पर एक डायग्राम बनाएंगे, तब इनके और इन दोनों नियम को हम चर्चा करेंगे। तब तक आप चाहो तो इन पूरे लिखे हुए चीजों का एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, तब हम चित्र बनाएंगे तो उसको समझा रहे हैं। तो प्यारे बच्चों आइए हम समझते हैं कि दूसरा नियम क्या कहता है। तरंगाग्र में उपस्थित माध्यम के कण एक नए तरंग स्रोत का कार्य करता है। तो प्यारे बच्चों जो ये ए बी है, ये ए बी इस समय तरंगाग्र कहला रहा है। क्या कहलाता है? तरंगाग्र कहला रहा है, ठीक। अब इस तरंगाग्र में उपस्थित ये प्रत्येक कण A B C D E एक नए तरंग स्रोत की तरह व्यवहार करते हैं, अर्थात इनसे इनसे चारों तरफ, इनसे चारों तरफ क्या होती हैं, तरंगे बाहर की तरफ निकलती रहती हैं। और ये जो तरंगे होती हैं ना, इन्हीं तरंगों को हम द्वितीयक तरंगिकाएं कहते हैं प्यारे बच्चों। अगर आप सोच रहे होंगे कि बस अब यहीं पर ये खत्म होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता प्यारे बच्चों। यानी अगर आप सोचो कि ये कोई यस कोई प्रकाश स्रोत हो गया, अब इनसे निकलने वाली ये तरंगे हो गई, ये इनसे निकलने वाली क्या हो गई, तरंगे हो गई। अब आप देखिए, अगर आपने एक क्या खींच लिया, काल्पनिक पृष्ठ खींच लिया, क्या खींच लिया, काल्पनिक पृष्ठ, ये एक काल्पनिक पृष्ठ खींचा तो ये गोलीय तरंगाग्र कहलाता है। क्या कहलाता है प्यारे बच्चों, गोलीय तरंगाग्र। अब इस पे उपस्थित ये प्रत्येक कण, इस पे उपस्थित प्रत्येक कण एक नए तरंग स्रोत की भांति व्यवहार करता है। यानी प्यारे बच्चों इनसे भी चारों तरफ प्रकाश किरणें निकलती हैं, जैसे यस से निकल रहा है ऐसे इनसे भी चारों तरफ प्रकाश किरणें बाहर की तरफ क्या होती हैं, निकलती हैं। इनसे भी चारों तरफ प्रकाश किरणें बाहर की तरफ निकलती हैं। यानी ये भी एक नए तरंग स्रोत के भांति क्या करता है प्यारे बच्चों, ये नए तरंग स्रोत के भांति क्या करता है, व्यवहार करता है। अगर हम इस पे भी तरंगाग्र खींचना चाहें तो हम इस पे भी तरंगाग्र खींच सकते हैं। और यही चीज हाइगेंस के द्वितीयक तरंग, यही चीज क्या कहलाता है, द्वितीयक तरंगिकाएं कहलाता है प्यारे बच्चों। यही दूसरा सिद्धांत भी है। उन्होंने क्या बोला, तरंगाग्र में उपस्थित माध्यम के कण एक नए तरंग स्रोत का कार्य करती है, जिससे तरंगे सभी दिशाओं में निकलती हैं और इन्हें हम द्वितीयक तरंगिकाएं कहते हैं। लास्ट प्यारे बच्चों जो तीसरा नियम है वो करा कि किसी क्षण, मतलब कोई भी समय हो, और ये जो तरंगाग्र, ये जो तरंगे हैं ये आगे बढ़ रही हैं प्यारे बच्चों, ये जो तरंगे हैं ये क्या कर रही हैं, बढ़ रही हैं। ये देखिए ये द्वितीयक तरंगिकाएं आगे बढ़ रही हैं। अब इसमें उपस्थित, इसमें उपस्थित ये जो कण है ये नए स्रोत के भांति व्यवहार करेंगे, तो इनसे भी प्रकाश किरणें चारों तरफ क्या होंगे, ऐसे बाहर की तरफ निकलेंगी। तो इस पे भी हम लोग एक तरंगाग्र खींच सकते हैं प्यारे बच्चों। मतलब किसी भी क्षण आगे बढ़ती हुई द्वितीयक तरंगिकाओं को स्पर्श करते हुए, अब मैंने कहा कि अगर प्यारे बच्चों ये द्वितीयक तरंगिकाएं निकल रही हैं, इधर से ध्यान देना, इधर से भी द्वितीयक तरंगिकाएं निकल रही हैं, इधर से भी, इधर से भी द्वितीयक तरंगिकाएं, इधर से भी, फिर इधर से, फिर इधर से, तो भैया क्या करा कि किसी भी क्षण द्वितीयक तरंगिकाओं, बढ़ती हुई द्वितीयक तरंगिकाओं को स्पर्श करते हुए एक पृष्ठ खींचे तो खींचा गया पृष्ठ नए तरंगाग्र की स्थिति को व्यक्त करता है। भैया यही बोल रहे हैं, देख लो, यदि किसी क्षण आगे बढ़ती हुई द्वितीयक तरंगिकाओं को स्पर्श करते हुए एक पृष्ठ खींचे तो वो नए तरंगाग्र की स्थिति को व्यक्त करता है। ये नया तरंगाग्र ए डैश और क्या हो सकता है, बी डैश, ये आगे बढ़ते हुए तरंगाग्र की स्थिति को व्यक्त करेगा। और ये प्यारे बच्चों ये इधर की दिशा को व्यक्त करेगा, तो ये भी आपका ए डबल डैश और क्या मान देते हैं बी डबल डैश। तो यही तो चीजिया ये बोल रहे हैं कि यदि आप किसी क्षण द्वितीयक तरंगिकाओं को स्पर्श करते हुए कोई भी अनुलोप या कोई भी पृष्ठ खींचेंगे तो वो द्वितीयक तरंग वो क्या करता है, नए तरंगाग्र की स्थिति को क्या करता है व्यक्त, यानी अगला तरंगाग्र आपका ये हो जाएगा प्यारे बच्चों, समझे आप। तो ये है आपके दूसरे और तीसरे सिद्धांत को हमने आपको समझा दिया। उम्मीद है कि आपको हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। अब वो पल वो घड़ी आ चुकी है जो कि आपके एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आते हैं, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर परावर्तन और अपवर्तन की व्याख्या। अब हम उस पे चलेंगे प्यारे बच्चों, परंतु उससे पहले थोड़ी बहुत चर्चा कर लेते हैं कि हाइगेंस की जो विफलताएं थी वो क्या थी। अब हम आगे हाइगेंस की सबसे पहली विफलता थी, हाइगेंस से लोगों ने पूछा कि ये बताओ जब द्वितीयक तरंगिकाओं को स्पर्श करते हुए हम लोग पृष्ठ खींचते हैं तो इसे नए, नई तरंगाग्र कहते हैं, तो ये अग्र दिशा में हो गई।
तो समझते हैं।
क्या हो गई प्यारे बच्चों, ये अग्र दिशा में, यानी आगे बढ़ती हुई दिशा में खींचा गया तरंगाग्र, और ये पश्च दिशा में खींचा गया तरंगाग्र होता है प्यारे बच्चों। तो इस चीज को हाइगेंस ने नहीं समझा पाए कि ये जो पश्च दिशा में खींचा गया तरंगाग्र होता है, ये पीछे बढ़ती हुई तरंगों को स्पर्श करते हुए जो तरंगाग्र होता है, ये तरंगाग्र कहाँ जाता है, इसकी व्याख्या हाइगेंस ने नहीं कर पाया प्यारे बच्चों। एक बार मैं फिर से बताना चाह रहा हूं, आगे बढ़ती हुई तरंगाग्र की हाइगेंस ने व्याख्या किया, परंतु पीछे बढ़ती हुई तरंगाग्र की व्याख्या नहीं किया जा सका। हाइगेंस की सबसे पहली विफलता यही थी प्यारे बच्चों। दूसरी विफलता क्या थी कि हाइगेंस के अनुसार प्रकाश जो, जो प्रकाश तरंगे हैं उनको अनुदैर्घ्य माना गया, परंतु ये अनुदैर्घ्य नहीं है प्यारे बच्चों। प्रकाश आपका क्या होता है, अनुप्रस्थ प्रकृति का होता है। तो यही तमाम समस्याएं थी हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं की, एक दो ठो विफलताएं थी प्यारे बच्चों। तो उम्मीद करते हैं कि आपको उनकी विफलताएं भी और उनकी सफलताएं भी समझ में आया होगा। अभी तक आपने सेशन को शेयर नहीं किया होगा तो शेयर जरूर कर दो यार, क्योंकि अब हम चलने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के पास। गाइस तो हमारी अगली टॉपिक है हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पे परावर्तन के नियम की व्याख्या। तो सबसे पहले हम समझते हैं प्यारे बच्चों कि जब कोई प्रकाश किरण या जब कोई प्रकाश किरण एक चिकने पृष्ठ पर पड़ता है और चिकने पृष्ठ पे पड़ने के पश्चात पुनः उसी माध्यम में वापस लौट जाए तो यह घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। यहां पर क्या है कि ये कोई तरंगाग्र एबी है प्यारे बच्चों, देखिए ये कोई तरंगाग्र एबी है जो कि किसी चिकने पृष्ठ यम यम डैश पर पड़ रहा है। प्यारे बच्चों वो जो चीजें मैंने उधर आपको समझाने के लिए बनाया उसको मैं रफली बनाता हूं साथ में, तो आपको समझ में आएगा। देखिए हमने क्या किया कि यम एम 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 डैश का एक चिकना पृष्ठ ले लिए प्यारे बच्चों, चलो एक यम यम डैश का एक चिकना पृष्ठ ले लिए।
अब इस पे हमने एक तरंगाग्र आपतित कराया प्यारे बच्चों, इस पे हम लोगों ने एक तरंगाग्र आपतित कराया प्यारे बच्चों। हमने क्या कराया, ये कोई तरंगाग्र आपतित करा दिए प्यारे बच्चों, ये कोई हम लोगों ने तरंगाग्र आपतित कराया जिसका नाम ए और क्या है, बी है। अभी इतना समझिए, जब कोई ए बी तरंगाग्र किसी चिकने पृष्ठ पर आपतित होता है, ठीक, आपतित होने के पश्चात तरंगाग्र ए बी का ए सिरा, तरंगाग्र ए बी का ए सिरा सर्वप्रथम चिकने पृष्ठ, चिकने पृष्ठ से टकराता है। क्या इतनी बात क्लियर हो रही है? तरंगाग्र ए बी का ए सिरा सर्वप्रथम चिकने पृष्ठ से टकराता है, तब तक तरंगाग्र बी का सिरा पृष्ठ पर आपतित नहीं हुआ होता। अब ध्यान से समझिएगा, कुछ समय बाद, टी समय बाद तरंगाग्र का जो बी सिरा है वो चिकने पृष्ठ, चिकने पृष्ठ बिंदु सी से क्या होता है, टकरा जाता है। आप समझिए जरा सा, टी समय बाद, टी समय बाद तरंगाग्र बी, तरंगाग्र ए बी का बी सिरा चिकने पृष्ठ एम एम डैश पर टकराता है। कितने समय बाद? टी समय बाद। तथा उतने ही समय में तरंगाग्र ए से, आ, त, बिंदु ए से द्वितीयक तरंग, तरंगिकाएं निकलकर, द्वितीयक तरंगिकाएं निकलकर उसी माध्यम में चलने लगती हैं। एक बार फिर से मैं आपको बताना चाहता हूं प्यारे बच्चों, जितने समय में तरंगाग्र का बी सिरा इस पृष्ठ पर पड़ता है उतने ही समय में बिंदु ए से द्वितीयक तरंगिकाएं निकलकर उसी माध्यम में चलने लगती हैं प्यारे बच्चों। और जब ये यहां से टकराती हैं तो इनसे एक तरंगिकाएं निकलती हैं प्यारे बच्चों। अब अगर हम यहां से, यहां से इतना बड़ा चाप लेकर, बीसी बराबर चाप लेकर, बीसी बराबर चाप लेकर एक लंब खींच दे प्यारे बच्चों, जो कि डी पर प्रतिच्छेद कर रहा है, देख लीजिए, जो कि डी पर प्रतिच्छेद करता है, तो आप ये तरंगाग्र जो ए बी है ये कौन सा तरंगाग्र कहलाएगा प्यारे बच्चों? आपतित तरंगाग्र कहलाएगा। कौन सा तरंगाग्र कहलाएगा प्यारे बच्चों? आपतित तरंगाग्र। और जो सीडी है वो कौन सा तरंग, तरंगाग्र कहलाएगा प्यारे बच्चों? परावर्तित तरंगाग्र कहलाएगा। बोलो इतनी बात मक्खन हुई प्यारे बच्चों, इतनी बात आपकी मक्खन हुई या नहीं हुई? एक बार मैं फिर से बताना चाहता हूं कि जब कोई तरंगाग्र एबी किसी चिकने पृष्ठ पर गिरता है तो चिकने पृष्ठ से गिरने के बाद तरंगाग्र एबी का ए सिरा सबसे पहले टकराता है तथा उतने ही उस समय तरंगाग्र बी का सिरा चिकने पृष्ठ पर नहीं पहुंचा रहता तथा कुछ समय बाद तथा टी समय बाद तरंगाग्र का जो बी सिरा है वो चिकने पृष्ठ के बिंदु सी से टकराता है तथा उतने ही समय में ए से द्वितीयक तरंगिकाएं निकलकर उसी माध्यम में चलने लगती है। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, फिर हम लोग अगले स्टेप में क्या करते हैं, बीसी बराबर या तरंगाग्र बी सिरा के द्वारा तय की गई दूरी के बराबर चाप लेकर एक हम लोग लंब खींचते हैं और खींचा गया जो लंब होगा वो आपका परावर्तित तरंगाग्र कहलाता है। तो इस प्रकार हम लोग इसमें समझ सकते हैं प्यारे बच्चों कि तरंगाग्रों का परावर्तन कैसे होता है। अब हम इसमें समझेंगे प्यारे बच्चों कि जो हम लोगों ने इधर डायग्राम बनाया है वो क्या है। इसमें देखिए प्यारे बच्चों, चित्र में समझना है, P और Q से चलने वाली ये आपतित तरंगाग्र, P और Q से चलने वाली जो तरंगाग्र है ये AB, तरंगाग्र AB का A सिरा सर्वप्रथम पृष्ठ से टकराता है और टकराने के पश्चात टकराता है तथा उस समय तरंगाग्र का, तरंगाग्र AB का जो बी सिरा है वो पृष्ठ पर नहीं पहुंचा रहता, परंतु कुछ समय बाद मान लेते हैं टी समय बाद तरंगाग्र AB का जो बी सिरा है वो बिंदु सी से टकराता है तथा उतने ही समय में यहां से द्वितीयक तरंगिकाएं निकलकर उसी माध्यम में चलने लगती है। परंतु प्यारे बच्चों बी और सी बराबर चाप लेकर, बीसी बराबर चाप लेकर एक लंब खींचते हैं और खींचा गया लंब जो सीडी है वो परावर्तित तरंगाग्र कहलाता है। इस प्रकार तरंगों का परावर्तन होता है प्यारे बच्चों। अब यही चीज लिखने के बाद हम प्रूफ करने वाले हैं परावर्तन के नियम की व्याख्या, परावर्तन के दोनों नियम की व्याख्या। तो वो सारी चीजें जो हमने उधर बोला है वो चीजें अभी लिखेंगे, परंतु उससे पहले मैं एक चीज बता देना चाहता हूं कि आपतित किरण और अभिलंब के बीच बना कोण आपतन कोण आई कहलाता है और अपवर्तित किरण और अपवर्तित किरण और अभिलंब के बीच बना कोण अपरावर्तन कोण आर कहलाता है। प्यारे बच्चों अभी हम यहाँ सारी चीजें बताएंगे कैसे यहाँ आई है, यहाँ नब्बे माइनस आई कैसे है, परंतु सबसे पहले जो चीजें मैंने बताई है वो चीजें लिख लेते हैं प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा, और यार अगर अभी भी नहीं समझ में आया होगा ना तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गाइस जो चीजें हम लोगों ने समझा था वो चीजें हम लोगों ने यहां पर लिख लिया। क्या करा कि माना कोई तरंगाग्र एबी का किसी चिकने पृष्ठ एम एम डैश पर आपतित होती है, सर्वप्रथम तरंगाग्र एबी का जो ए सिरा है वो पृष्ठ पर पहले टकराता है तथा टी समय बाद तरंगाग्र का बी सिरा बिंदु सी से टकराता है तथा उतने ही समय में यहां से द्वितीयक तरंगिकाएं निकलकर दूसरे उसी माध्यम में चलने लगती है। बीसी दूरी बराबर चाप लेकर एक लंब खींचते हैं जो कि सीडी होता है और वो सीडी परावर्तित तरंगाग्र कहलाता है।
अब प्यारे बच्चों हम परावर्तन के दोनों नियम का व्याख्या करेंगे। आइए सबसे पहले समझते हैं प्यारे बच्चों, ये जो ये बने हैं एंगल को समझते हैं, तब हम आगे बढ़ेंगे। ध्यान से देखना। अगर गाइस आप यहां से देख रहे होंगे प्यारे बच्चों तो टोटल एंगल यहां से यहां तक का 90 है, देख रहे हैं टोटल एंगल 90 का है। अगर भाई ये आई है तो अगला 90 माइनस आई होगा। मैंने कहा क्योंकि ये ये ये, आ, ये बंटवारा हो गया ना, आई इधर हो गया तो 90 में से आई घटाओगे तभी इधर आएगा। मैंने कहा अगर आई के स्थान पे ये 40 होता, ये 50 होता, ये 30 होता, तो ये 60 होता, ये 20 होता, तो ये 70 होता। कैसे 90 में से सब घटा रहे हैं ना। उसी प्रकार प्यारे बच्चों जब हमने इसको आई मान लिया तो अगला 90 माइनस आई हो गया। अब अगर आप देख पा रहे होंगे प्यारे बच्चों तो यहां से लेके यहां तक का, यहां से लेके यहां तक का जो एंगल है टोटल 90 है, यहां से लेके यहां तक का टोटल 90 है। तो बताओ ये 90 माइनस आई पहले ही से आप मान लिए तो 90 माइनस आई तब होगा जब इधर वाला आई होगा, यहां से लेके यहां तक का जब आई होगा तभी तो ये 90 माइनस आई होगा, नहीं तो अगर आई नहीं होता तो 90 माइनस आई होता ही नहीं। इसलिए प्यारे बच्चों आई हम लोगों ने यहां पर भी लिख दिया। वही प्रोसेस यहां पर भी है, यहां से देखिए यहां से लेके यहां तक का 90 है, अगर ये आर है तो 90 बचा वाला एंगल 90 माइनस आर हो जाएगा। वही प्रोसेस यहां तक है, अगर हम कहें कि ये वाली लाइन पूरा बात करें तो यहां से लेके यहां तक का 90 है तो 90 है, तो बताओ जब यहां से लेके यहां तक का आर होगा तभी तो 90 माइनस आर होगा वो। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार हम लोग आर इधर लिख लेते हैं, आर उधर भी लिख लेते हैं। उम्मीद है कि आपको वो रचना जरूर समझ में आया होगा प्यारे बच्चों। अब हम आइए परावर्तन के प्रथम नियम की व्याख्या करते हैं। प्रथम नियम क्या है, देखिए आपतित तरंगाग्र एबी आप देख रहे हैं, आपतित तरंगाग्र एबी प्रथम नियम, ध्यान से देखिएगा, प्रथम नियम देखिए आपतित तरंगाग्र एबी दिख रहा है, चलिए दिख रहा है तो लिख भी दे रहे हैं, आपतित तरंगाग्र, आपतित तरंगाग्र एबी, उसके बाद कामा परावर्तित तरंगाग्र सीडी, परावर्तित तरंगाग्र सीडी, परावर्तित तरंगाग्र सीडी दिखा, तथा तथा खींचा गया अभिलंब एन ए और एन डैश सी, तथा खींचा गया अभिलंब, खींचा गया अभिलंब एन ए तथा एन डैश सी, यही दो अभिलंब खींचे हैं। ये सारी चीज आपतित तरंगाग्र ए बी, परावर्तित तरंगाग्र सी डी और खींचा गया अभिलंब एन ए और एन डैश सी, ये बताओ इस पृष्ठ के एक ही तल में है या दोनों तल में है? भाई पृष्ठ के एक ही तल में है, ऊपर ही तो है ना सब, तो चीज लिख देते हैं। पहला नियम हो गया, एन ए तथा एन डैश सी पृष्ठ के एक ही तल में है, पृष्ठ के एक ही तल में, एक ही तल में होते हैं, एक ही तल में होते हैं। यह है प्यारे बच्चों आपका पहला नियम। अब हम समझेंगे द्वितीय नियम।
द्वितीय नियम हमको दिखाना है कि एंगल आई बराबर क्या हो जाए, एंगल आर हो जाए। प्यारे बच्चों एंगल आई बराबर एंगल आर हो जाए तो हम आराम से प्रूव कर सकते हैं। तो एंगल आई और एंगल आर को बराबर करने के लिए हम त्रिभुज देखेंगे, त्रिभुज ए बी सी, अगला त्रिभुज ए डी सी। दिख रहा है प्यारे बच्चों, त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज ए डी सी में देखिए दोनों त्रिभुज को अगर सर्वांग सम सिद्ध कर दें तो ये कोण आई कोण आर के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, क्योंकि सर्वांग सम, सर्वांग सम त्रिभुज की संगत कोण आपस में बराबर होता है। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखो, जो कोण बी है वो कोण डी के बराबर है, कोण बी कोण डी के बराबर है। क्यों बराबर है भाई, 90 अंश। चलो एक तो आपने बराबर कर लिया। अगला आप देखिए प्यारे बच्चों, जो बीसी है और जो डीसी है वो आपस में बराबर है, बीसी बराबर डीसी। क्यों? क्योंकि समान दूरी है, समान समय में समान दूरी है, समान समय में तय समान दूरी। प्यारे बच्चों अभी हमने ये बताया था, ये चीज मैंने अभी बताया था, क्या बताया था जानते हैं कि जितने समय में ये यहां से यहां तक आती है उतने समय में ये यहां से यहां तक तय कर लेती है। तो भैया हो जो ये बीसी है ना वो डीसी के क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। और जो एसी है वो दोनों उभयनिष्ठ है, जो एसी भुजा है वो दोनों में उभयनिष्ठ है। एसी ए क्या है भैया, उभयनिष्ठ है। अब कौन सा नियम लगेगा बताओ, ये साइड, ये एंगल, ये साइड, तो साइड एंगल साइड सर्वांग समता नियम से, सर्वांग समता नियम से ये दोनों त्रिभुज, त्रिभुज ए बी सी सर्वांग सम होंगे, त्रिभुज ए बी सी सर्वांग सम होंगे त्रिभुज ए डी सी के। अब बताओ जब ये सर्वांग सम होंगे तो हम लिख सकते हैं कोण आई बराबर कोण आर, कोण आई बराबर कोण आर। क्यों? कोण आई आपका क्या है, आपतन कोण, और कोण आर क्या है प्यारे बच्चों आपका परावर्तन कोण है। तो लिख सकते हैं अतः परावर्तन के द्वितीय नियम की क्या होती है, व्याख्या होती है। परावर्तन का यही द्वितीय नियम है, यही द्वितीय नियम है। प्यारे बच्चों आप समझिए कि इनकी जितनी बड़ी मांग है और उतना बड़े और उतने सरल टॉपिक है प्यारे बच्चों। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम बातें करेंगे हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर अपवर्तन की व्याख्या। इस सेशन की, इस क्लास की और एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक प्यारे बच्चों, जो कि हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पे अपवर्तन के नियम की व्याख्या।
प्यारे बच्चों, आप हम इसके बारे में कुछ भी नहीं बताएंगे, कितना इंपॉर्टेंट है आप सीरीज अनसॉल्व उठा के देख लीजिएगा, आपको स्वयं पता चल जाएगा प्यारे बच्चों कितना इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो आइए हम इसको एकदम मक्खन वाले भाषा में समझने वाले प्यारे बच्चों। आखिर सबसे पहले समझ लेते अपवर्तन क्या होता है। जब कोई प्रकाश किरणें एक माध्यम से चलकर दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं तो उनके मार्ग में विचलन होता है और यह घटना प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। प्यारे बच्चों, यहां पर क्या है, विरल माध्यम ऊपर है, सघन माध्यम नीचे है। तो कोई तरंगाग्र एबी है, कोई तरंगाग्र एबी है जो कि विरल माध्यम से चलकर भैया सघन माध्यम में प्रवेश कर रही है। ध्यान से देख लो, लास्ट लास्ट है भैया। जब मैंने कहा कि जब कोई आपतित तरंगाग्र एबी विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो सघन माध्यम में प्रवेश करने के पश्चात वो अपने मार्ग से क्या हो जाती है, विचलित हो जाती है। तो इस प्रकार तरंगाग्रों का अपवर्तन कहलाता है। परंतु मुझे यहां समझना है, देखो मानते हैं माना कोई एबी तरंगाग्र है जो कि विरल माध्यम से चलते हुए सघन माध्यम में प्रवेश करती है, तो प्यारे बच्चों आप देख पा रहे होंगे कि तरंगाग्र एबी का जो ए सिरा है वो सबसे पहले पृष्ठ पर, सबसे पहले विरल से सघन में प्रवेश करता है और तब तक तरंगाग्र का जो बी सिरा है वो आपका पहले ही माध्यम में रहता है। यानी एक बार फिर से, जब कोई तरंगाग्र एबी विरल से सघन में प्रवेश करता है तो तरंगाग्र एबी का ए सिरा सर्वप्रथम विरल से सघन में प्रवेश करता है और तब तक तरंगाग्र का बी सिरा वो विरल माध्यम में ही रहता है। परंतु टी समय बाद, टी समय बाद प्यारे बच्चों तरंगाग्र का जो बी सिरा है वो बिंदु सी से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है। तब तक तब तक प्यारे बच्चों यहां से द्वितीयक तरंगिकाएं निकलकर नए माध्यम में अर्थात सघन माध्यम में गमन करने लगती है। यहां से द्वितीयक तरंगिकाएं निकलकर अभिलंब की ओर झुकते हुए बाहर की तरफ एक नई तरंगिकाएं चलने लगती है। बीसी बराबर चाप लेकर, बीसी दूरी बराबर चाप लेकर सी से एक लंब खींचते हैं, जो प्राप्त रेखा होगा, जो सीडी प्राप्त होता है वो आपका अपवर्तित तरंगाग्र कहलाता है। प्यारे बच्चों एक बार फिर से आप समझ लीजिएगा, कोई आपतित तरंगाग्र एबी का ए सिरा विरल से सघन में प्रवेश करता है, सर्वप्रथम तरंगाग्र का ए सिरा विरल से सघन में प्रवेश करता है, उस समय तरंगाग्र का बी सिरा विरल में ही रहता है, परंतु टी समय बाद तरंगाग्र का बी सिरा सघन में प्रवेश करता है तथा उतने ही समय में यहां से नई द्वितीयक तरंगिकाएं निकलकर दूसरे माध्यम में गमन करने लगती है और सी से बीसी बराबर चाप लेकर सी से एक लंब खींचते हैं तो प्राप्त तरंगाग्र अपवर्तित तरंगाग्र कहलाता है।
प्यारे बच्चों अब हम जो चीजें आपको बोले हैं वो सारी चीजें आपको स्क्रीन पे लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा होगा प्यारे बच्चों, आप वहां से नोट कर सकते हैं। अब हम चलेंगे अपवर्तन के नियम की व्याख्या। तो प्यारे बच्चों अपवर्तन का प्रथम नियम क्या कहता था, ध्यान से देखिएगा। अपवर्तन का प्रथम नियम, आपतित तरंगाग्र एबी, अपवर्तित तरंगाग्र सीडी तथा खींचा गया अभिलंब एन एन वन, तीनों एक ही समतल में है। पूरा ये घटना व्हाइट बोर्ड पे ही हो रहा है, तो तीनों एक ही समतल में है ना प्यारे बच्चों, तो ये लिख देना बस। आपतित तरंगाग्र कामा अपवर्तित तरंगाग्र, कौन? अपवर्तित तरंगाग्र तथा आपतन बिंदु पर, तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, खींचा गया, यहां आपतित तरंगाग्र ए बी आप लिखना चाहो तो लिख लो, अपवर्तित तरंगाग्र में सी डी लिखना चाहिए तो लिख लीजिएगा। तो आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, अभिलंब कौन है प्यारे बच्चों? एन एन वन है, एन एन वन खींचा गया अभिलंब, तीनों एक ही समतल में स्थित होते हैं या तीनों एक ही समतल में होते हैं, तीनों एक ही समतल में होते हैं। यह है प्यारे बच्चों आपका पहला नियम। क्या है? ये आपका पहला नियम है। अब हम बात करेंगे अपवर्तन के द्वितीय नियम का। अपवर्तन के द्वितीय नियम का, तो प्यारे बच्चों अपवर्तन के द्वितीय नियम का हम आराम से अध्ययन करेंगे। सबसे पहले मैं आपको एक चीजें बता देना चाहता हूं, यहां पर इस तरंग की जो चाल है, ये जो यहां से यहां तक, ये बीसी दूरी है, ये बीसी दूरी जो होगी वो दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय। तो चाल कितना था प्यारे बच्चों, यहाँ वी वन है, चाल यहाँ कितना वी वन और समय कितना था टी था। और प्यारे बच्चों यहां से यहां तक जाने में, क्योंकि जो बीसी दूरी है और जो ये सीडी दूरी है प्यारे बच्चों, ये तो ये जो सीडी है यहाँ चाल कितनी थी वी टू थी और टाइम कितना था टी था, तो वी टू गुणे क्या हो जाएगा टी हो जाएगा। अब हम सबसे पहले द्वितीय नियम में मुझे याद रखना है कि साइन आई और साइन आर ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम क्या ज्ञात करेंगे प्यारे बच्चों, साइन आई ज्ञात करेंगे। तो आइए त्रिभुज किसमें पहले बात करते हैं प्यारे बच्चों, त्रिभुज ए बी सी में, ट्रायंगल ए बी सी में।
साइन आई, साइन आई बराबर होता है लंब बटे कर्ण। और प्यारे बच्चों यहाँ लंब जो है वो कोण के सामने वाली भुजा लंब है बीसी, और कर्ण कौन है प्यारे बच्चों, एसी है। कर्ण कौन है आपका, एसी है, ठीक। तो बीसी हम रख देते हैं प्यारे बच्चों। बीसी कितना है प्यारे बच्चों, बीसी का मान है वी वन गुणे टी है और बटे क्या हो जाएगा एसी। इसी प्रकार हम त्रिभुज ये साइन, या तो हम इसे क्या कर लें, साइन आई बराबर वी वन इंटू टी बटे ए सी, समीकरण नंबर एक हो गए। अब हम अगला त्रिभुज पकड़ ले, त्रिभुज ए डी सी में, त्रिभुज ए डी सी में साइन आर निकालेंगे प्यारे बच्चों, तो साइन आर बराबर वही होगा लंब बटे कर्ण। अब कोण के सामने वाली भुजा लंब होती है, तो बताओ प्यारे बच्चों अब कोण आपका कहां पर है, तो इधर से देखिएगा, यहां पर एक एंगल हम लोग ये जो होगा ये भी आपका किसके बराबर होगा प्यारे बच्चों, आर के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि देखिए ये आर के बराबर कैसे होगा प्यारे बच्चों, ये टोटल आपका आर होगा तो ये बचा होगा 90 माइनस आर. तो उसी जिस प्रकार अभी हम लोगों ने पहले बात किया था कि यहां से लेके यहां तक 90 होगा, तो जब ये 90 माइनस आर है तो ये आर होना तय है, जब आर होगा तभी ये 90 माइनस आर होगा ना प्यारे बच्चों। तो अब देखो इसके सामने वाली भुजा लंब होगी, तो लंब कौन है भैया, लंब है आपका एडी, लंब कौन है, एडी है, और कर्ण कौन है आपका, एसी है। एडी का मान है V two into T, V two into T, और ए सी का मान कितना है प्यारे बच्चों, ए से लेके सी का मान नहीं पता है। तो साइन आर बराबर आ गए we two into T बटे ए सी, समीकरण नंबर दो। समीकरण एक और दो को क्या कर देते हैं, भाग दे देते हैं। तो समीकरण एक बटे समीकरण दो से, तो समीकरण एक क्या है प्यारे बच्चों, साइन आई बटे साइन आर बराबर वी वन गुणे टी बटे ए सी है प्यारे बच्चों, और आर का मान कितना है, वी टू इंटू टी बटे ए सी। ए सी से ए सी कैंसिल हो जाएगा प्यारे बच्चों, टी से टी कैंसिल हो जाएगा, तो साइन आई बटे साइन आर बराबर क्या हो जाएगा, वी वन बटे वी टू, और जो कि ये किसके बराबर होता है प्यारे बच्चों, एन के। किसके बराबर होता है, एन के। पहले माध्यम में प्रकाश की चाल और दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात अपवर्तनांक कहलाता है। तो एन इक्वल टू क्या आ जाएगा, साइन आई बटे साइन आर. ये क्या है प्यारे बच्चों, यही स्नेल का नियम है, यही स्नेल का नियम है। और प्यारे बच्चों यही परा अपवर्तन का द्वितीय नियम भी है। इस प्रकार प्यारे बच्चों आप हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पे अपवर्तन के दोनों नियमों का क्या कर लिए, व्याख्या कर लिए। परावर्तन और अपवर्तन दोनों मैंने बता दिया प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आपको सरल और आसान भाषा में मैं समझाया हूं और समझ में भी आया होगा। यदि कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट सेशन में प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you all dear student.